बिग बॉस शो के मेकर्स ने एक घिनौना आइडिया अपनाया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर इस शो को काफी हेट किया जा रहा है और लोगों ने कहा कि TRP के लिए या कंट्रोवर्सी के लिए ये लोग कुछ भी करते हैं। ये किस तरह का क्रिएटिव आइडिया है जिसमें ऐसी हरकतें की जाती है? ऐसा क्या हुआ है Salman Khan के इस शो में, मैं आपको बताती हूँ। बिग बॉस शो वैसे ही इस बार काफी ढीला चल रहा है। लोगों को ये शो पसंद नहीं आ रहा है क्योंकि कंटेस्टेंट्स जो है टास्क के लिए उतने अग्रेसिव होकर नहीं लड़ रहे हैं जितना पिछले सीजन्स में हम देखते आए हैं। इसके अलावा शो थोड़ा बोरिंग भी है। टीआरपीस की लिस्ट में तो ऑलरेडी ये शो लड़खड़ा रहा है। यही कारण है कि मेकर्स शो का क्रिएटिव लेवल बढ़ाने के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। कभी वाइल्ड कार्ड एंट्रीज दे रहे हैं तो कभी टास्क बहुत ज्यादा टफ कर रहे हैं। इसी बीच रिसेंटली इस शो में जब एलिमिनेशन का टाइम आया तो एलिमिनेशन के लिए शो के मेकर्स ने कॉफिन का इस्तेमाल किया कि जो भी एलिमिनेट होगा वो इस कॉफिन के अंदर जाएगा। ये कॉफिन में एलिमिनेट करने की बात लोगों को बिल्कुल भी नहीं पसंद आई। लोगों ने कहा कि कॉफिन में एक मुर्दा इंसान को रखा जाता है, मरने के बाद लोगों को कॉफिन में रखा जाता है, आप एलिमिनेशन के लिए कॉफिन इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे घिनौनी बात और कुछ नहीं हो सकती। एक यूजर ने कहा, इस टफ टाइम में जहां हमने पिछले कुछ महीनों में मौत ही मौत देखी है, ऐसे में इस तरह से कॉफिन को एक क्रिएटिव आइडिया के रूप में यूज करना इससे पैथेटिक इस शो के लिए और कुछ नहीं हो सकता। एक और यूजर ने कहा, ये कॉफिन का कंसेप्ट तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। कॉफिन में लोगों को तब डाला जाता है जब उनकी मौत हो जाती है। ये गेम है, डेथ नहीं। कॉफिन को इस्तेमाल करना अच्छा साइन नहीं है। इस तरीके के रिएक्शंस इस शो को मिले हैं सोशल मीडिया पर। आपको बता दें कि ऑलरेडी शो के मेकर्स पर इल्जाम लग चुका है कि सिर्फ शमिता शेट्टी के करियर को बूस्ट करने के लिए ये शो बनाया गया है।